जय श्री दोस्तों, पौष्टिक आहार बाकी सब बेकार। Maa Ki Jain Rasoi में आपको मिलेंगे स्वादिष्ट और सात्विक व्यंजन अपार। तो कैसे हैं आप लोग? Maa Ki Jain Rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं AataSalsaCupsWithNachos, जो कि हमने आटे से बनाया है। हमने इसमें कोई मैदा या सूजी का यूज़ नहीं किया है। तो चलिए देखते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले दोस्तों, यहाँ पर मैंने नॉर्मल आटा गूंद लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं अप्पे पैन को अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। यहाँ पर मैं घी से ग्रीस कर रही हूँ, आप चाहे तो दोस्तों ऑयल से भी ग्रीस कर सकते हैं। और फिर इस अप्पे पैन को गर्म होने के लिए लो फ्लेम पर रख दीजिए। इसके बाद दोस्तों, यहाँ पर मैंने ये लोई ली है और इससे मैं एक नॉर्मल रोटी बना लूँगी। दोस्तों, आप रोटी की थिकनेस नॉर्मल ही रखिएगा, ना ही ज़्यादा मोटी और ना ही ज़्यादा पतली। दोस्तों, हम नोटिस करते हैं कि ना ही आप हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और ना ही चैनल को सब्सक्राइब। सो प्लीज़ फ्रेंड्स, हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिलती रहे और हम आपके लिए और ऐसी वीडियोस लाते रहें। यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने रोटी अच्छे से बेल ली है। इसके बाद दोस्तों, यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ का ये गोल ढक्कन लिया है। आप चाहे तो कोई और ढक्कन भी ले सकते हैं या फिर कुकी कटर, जो बड़े वाला कुकी कटर आता है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। हमें दोस्तों इससे ऐसे कट्स लगाने हैं जिससे कि हमें सर्कल्स मिल जाएं। ये देखिए कुछ ऐसे। अब दोस्तों, जो आपने सर्कल कट किया है उसको आप लीजिए और उसके एक डायरेक्शन में एक ऐसे फोल्ड लगाइए और उसके अपोजिट डायरेक्शन में सेम फोल्ड लगाइए, कुछ ऐसे। दोस्तों, अभी ये कुक नहीं हुए हैं, इसे थोड़ा बहुत ऐसे हिलेंगे, लेकिन जब ये कुक हो जाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग दिखेंगे, इसलिए don't worry. दोस्तों, अगर आपके अप्पे पैन की कैविटी बड़ी है तो फिर आप बड़े सर्कल्स कट कीजिएगा और उसमें फोर फोल्ड्स लगाइएगा। वो भी दोस्तों इक्वली ही सुंदर लगेंगे और इजीली कुक हो जाएंगे। पर क्योंकि मेरे अप्पे पैन की कैविटी एवरेज साइज़ की थी, इसलिए मैंने एवरेज साइज़ के ही सर्कल्स कट किए हैं। इसके बाद दोस्तों, मैं इन सारे कप्स को अप्पे पैन की कैविटी में रख दूंगी और फिर इसको तीन से चार मिनट कुक होने के लिए रख दूंगी। और हाँ दोस्तों, ये ध्यान रहे, आप इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही कुक कीजिएगा। मीनवाइल दोस्तों, मैंने और कप्स कुक होने के लिए रख दिए हैं। तीन से चार मिनट बाद दोस्तों आप देखेंगे कि जो आपने कप्स पहले रखे हुए थे वो कुक हो चुके होंगे। इसलिए दोस्तों आप उनको निकाल के देखिएगा कि वो कुक हो गए हैं या फिर नहीं। अगर वो कुक हो गए हैं तो आप उनको निकाल लीजिएगा और अगर कुक नहीं हुए हैं तो उस साइड से आप कुक कर लीजिएगा। दोस्तों, ये रेसिपी यूट्यूब पे आपको कहीं नहीं मिलेगी क्योंकि ये हमारी इन्वेंशन है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है so please give it a like.
दूसरी साइड दोस्तों, यहाँ पर मैंने कुछ ऐसी अधपकी रोटी ली है। इसको मैं एक ऐसे हाफ फोल्ड करूँगी, फिर एक और उसका हाफ फोल्ड करूँगी और फिर एक सिज़र लूँगी और फिर इसको ऐसे कट कर दूँगी। ये प्रोसेस है दोस्तों नाचोस बनाने का। जी हाँ दोस्तों, हम नाचोस भी रोटी से बनाएंगे और जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ऐसे करके दोस्तों यहाँ पर मैंने ट्रायंगल्स कट कर लिए हैं। अब दोस्तों इसका मैं एक और बार हाफ करूँगी और फिर इसको भी कट कर लूँगी, जिससे कि मुझे नैरो नाचोस मिल सके। दोस्तों अगर आप चाहें तो नाचोस की शेप छोटी बड़ी कैसे भी कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं एक और बार ट्रायंगल पीसेस कट कर लूँगी और फिर इन सारे ट्रायंगल पीसेस को मैं अलग-अलग कर लूँगी, कुछ ऐसे। दोस्तों अगर आपको ज़्यादा स्पाइसेस वाला नाचो पसंद है तो फिर आप इसके अंदर यानी कि यहाँ पर भी मसाले का पेस्ट लगा सकते हैं, पर क्योंकि मुझे ज़्यादा मसाले नहीं पसंद मैं इसको अवॉइड करूँगी। और हाँ दोस्तों, ये जो बचे हुए हैं पीसेस, इनके भी हम नाचोस ही बनाएंगे और फिर इसको सर्विंग में अच्छे से यूज़ करेंगे, जिससे कि कुछ वेस्ट ना हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैंने ये पैन लिया है, इसको अच्छे से मैंने ऑयल से ग्रीस कर दिया है और फिर जो हमने सारे पीसेस नाचोस बनाने के लिए कट किए थे उसको हम इसके अंदर रख देंगे, जिससे कि हम इसको कुक कर सकें और फिर इसको अच्छे से सेक देंगे। ये ध्यान रहे दोस्तों, आपको इसको बहुत अच्छे से सेकना है और इसको रोटी को फूलने नहीं देना। अगर रोटी फूल जाए तो फिर आप उसको अच्छे से प्रेस कर दीजिए, जिससे कि वो ना फूले और वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। ये देखिए दोस्तों, कुछ ऐसे ऐसे कर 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 दोस्तों मैं मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से कुक कर लूँगी। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल परफेक्टली हमारे नाचोस ये रेडी हो रहे हैं। साइड में जो ये ब्राउन कलर आया है, ये रोटी जली नहीं है, ये अच्छे से कुक हुए हैं उसका इंडिकेशन है और ये टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इसको मैं ऐसे ही कुक होने दूंगी। वहीं दूसरी तरफ एक बाउल में मैंने सीडलेस टमाटोज़ ऐड किए हैं, थोड़े से क्यूकम्बर ऐड किए हैं, थोड़े से ग्रीन कैप्सिकम ऐड किए हैं। आप चाहें तो कोई और वेजिटेबल भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कॉर्न। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं two spoons homemade sauce add कर दूंगी। अगर दोस्तों आपने हमारी सॉस की रेसिपी नहीं देखी है तो पर आई बटन पर क्लिक कर कर देख लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर मैंने थोड़े से हर्ब्स और चिली फ्लेक्स डाले हैं, थोड़ा सा नमक और मसाला डाला है और अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, कुछ ऐसे। ये हो गया दोस्तों हमारा सालसा रेडी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा सा यहाँ पे चीज़ डालूंगी कप्स के अंदर और ऊपर से ये थोड़ा सा सालसा।
और फिर इसके ऊपर एक और बार चीज़, और ऐसे ही दोस्तों मैं सारे कप्स रेडी कर लूँगी और फिर उनको अपने पैन में एक और बार कुक होने के लिए रख दूँगी, जिससे कि चीज़ हमारी अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने सारे ऐसे ही कप्स रेडी कर लिए हैं और इनको मैं थोड़ी से एक से दो मिनट के लिए कुक होने रख दूँगी। वहीं दूसरी तरफ़ ये हमारे नाचोस रेडी हैं, जिसपे मैं वन स्पून घी ऐड करूँगी, थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक ऐड करूँगी और फिर चिली पाउडर ऐड करूँगी। थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि हल्का बहुत तो स्पाइसी दोस्तों चलता ही है। और फिर इसको अच्छे से मिक्स करूँगी, जिससे कि चिली पाउडर नमक अच्छे से इसके ऊपर चिपक जाए। और ये सुनिए दोस्तों, इसका क्रंच देखिए कितना क्रंची बना है। अब दोस्तों, इसके ऊपर मैं डालूँगी mixed herbs, oregano, chaat masala. आप चाहें तो कुछ और भी मसाले डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और हाँ दोस्तों, आप इसमें हींग भी डाल सकते हैं, वो और ज़्यादा अमेजिंग लगेगा टेस्ट में। और हाँ, जितने टाइम में दोस्तों आप ये नाचोस प्रिपेयर करेंगे, उतने ही टाइम में जो चीज़ है वो मेल्ट हो जाएगी और फिर बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगी। जल्द से जल्द दोस्तों कुछ ऐसी आप प्लेटिंग कर दीजिए और ये लीजिए आटा से बने स्पेशल क्रंच वाले स्नैक्स रेडी हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, तैयार है आपके innovative AataSalsaCupsWithNachos। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो हमारी रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय जिनेंद्र।